हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब कुछ ना कुछ नया पढ़ रहे होंगे और कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीख रहे होंगे। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं, समय बदल रहा है, टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है और जॉब के टाइप चेंज हो रहे हैं, जॉब करने के तरीके चेंज हो रहे हैं। जो आज से पंद्रह साल पहले जॉब करने के तरीके थे, ज़रूरी नहीं है आज भी वही सेम चीज़ है। काफ़ी कुछ बदलाव हम देख चुके हैं और आने वाले समय में कितना कुछ बदलाव अभी होना बाकी है। ऐसे में वही लोग मार्केट में सर्वाइव कर पाएंगे कि जो दूसरों से कुछ हटके करते होंगे, दूसरों से कुछ बेहतर करते होंगे, दूसरों से ज़्यादा स्पीड के साथ में करते होंगे, तो वही लोग मार्केट में सर्वाइव कर पाएंगे। ऐसे में समस्या तब आ जाती है जब हम कोई ऐसा काम करते हैं कि जिसको रिप्लेस करना या रेप्लिकेट करना आसान होता है, यानी कि उसको कोई भी कर सकता है, कोई भी उसको कॉपी कर सकता है या कोई भी ये कह लो कि उस टेक्निक को चुरा सकता है। लेकिन जहाँ पर कोई कुछ इस प्रकार का काम करता है कि कोई दूसरा उस काम को कॉपी नहीं कर सकता है, दूसरे को वो काम कॉपी करने में बहुत मुश्किल आती है, तो ऐसे में उस इंसान का सर्वाइव करना ज़्यादा आसान हो जाता है। दोस्तों, आज हमारी लाइफ में इतना डिस्ट्रैक्शन है कि हम किसी भी काम को एकाग्र होकर नहीं कर सकते हैं। हम हर मिनट में देखते हैं बहुत सारे काम हम करते हैं, हम ऑफिस जाते हैं, हम एक साथ में काम भी कर रहे हैं, एक्सेल की डेटा शीट पे काम कर रहे हैं, साथ में मेल का रिप्लाई कर रहे हैं, फेसबुक, ट्विटर, सोशल मीडिया पे हम लगातार उस पर बिज़ी हैं और साथ ही हम फ़ोन का रिप्लाई कर रहे हैं। ऐसे में एक काम में फोकस करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है और ऐसे में आने वाले टाइम में सर्वाइव करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो, तो फिर आखिर ऐसा हम क्या करें कि हम एक तरीके से फोकस होकर काम करें, अपने काम को बेहतर तरीके से करें और न सिर्फ बेहतर तरीके से करें बल्कि उस काम को, उस काम को करने से लगातार हमारी क्षमता में सुधार हो और उस काम को हम इस तरीके से करें कि कोई दूसरा उसको रिप्लेस ना कर पाए, उसको रेप्लिकेट ना कर पाए। इसके लिए दोस्तों एक टेक्निक की हमको ज़रूरत है और वो टेक्निक है Deep Work. दोस्तों, दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं या जिन्होंने बड़ी-बड़ी कंपनियां बनाई हैं या फिर आ, कोई प्रोग्रामर हैं, उन्होंने बहुत बड़े-बड़े प्रोग्राम आ, लिखे हैं या फिर आ, कोई बुक्स जिन्होंने लिखी हैं या फिर बहुत सक्सेसफुल नोवेल जिन्होंने लिखे हैं, उन सब के अंदर एक चीज़ कॉमन थी और वो थी Deep Work की टेक्निक। दोस्तों, Deep Work वो चीज़ है यानी कि जिससे कि हम अपने पूरे फोकस के साथ में किसी काम को एकाग्र होकर करते हैं और जब हम इस तरीके से किसी काम को करते हैं बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के, कोई हमको डिस्टर्ब करने वाला नहीं होता है, तो उस समय हमारी जो आउटपुट निकल के आता है, जो प्रोडक्टिविटी निकल के आती है, वो बहुत ही कमाल की होती है और उसको रिप्लेस करना किसी के लिए भी इतना आसान नहीं होता है। दोस्तों, ऑथर कहते हैं कि आने वाले टाइम में अगर आपको मार्केट में सर्वाइव करना है तो आपको तीन प्रकार के इंसान होना जरूरी है, यानी कि ये तीन प्रकार की skills आपके पास होनी चाहिए। नंबर एक तो आपको हाईली टेक्निकल skills आपके पास होनी चाहिए, जो कि आने वाले टाइम में जितनी भी मशीनें हैं, कॉम्प्लेक्स मशीनें हैं, उनको ऑपरेट करके उनके साथ आप एडजस्टमेंट करके उनको चलाना सीखना है, उनके साथ में काम करना है, तो आप सर्वाइव कर पाओगे। दूसरे नंबर पे ऑथर कहते हैं कि सुपरस्टार आते हैं। सुपरस्टार वो लोग हैं जो अपने फील्ड के मास्टर्स होते हैं, यानी कि जिनको अपने फील्ड्स में इतनी ज़्यादा नॉलेज होती है कि वो जिस काम को करते हैं दूसरा इंसान उस काम को उतने आसानी से नहीं कर पाता है।
और तीसरे वो लोग होते हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है और वो नए नए स्टार्टअप्स में, बिजनेसेस में, कंपनियों में पैसा इन्वेस्ट करते हैं और वहाँ से वो पैसा कमाते हैं। तो इसमें से देखिए, हम में से हर किसी के पास इतना पैसा नहीं है कि हम आ, किसी बिजनेस में इन्वेस्ट कर पाएँ, लेकिन हम इन दो चीज़ों को हम कर सकते हैं। या तो हम किसी मशीनों के साथ में जो हमारी कॉम्प्लेक्स मशीन है उनके साथ में हम अपनी skills को इतना इम्प्रूव कर लें कि उनको हम ऑपरेट करना सीखें, उनके साथ में काम करें, और या फिर हम वो स्किल सीखें कि जो हमारी skills हैं अपनी, सपोज़ करो कोई ग्राफिक डिज़ाइनर है, कोई वीडियो एडिटर है, कोई कंटेंट राइटर है, कोई कुछ है, वो अपनी skills को इतना ज़्यादा इम्प्रूव करे कि वो दूसरों से बहुत अच्छे तरीके से काम दे, ना सिर्फ अच्छे तरीके से काम दे बल्कि पूरी स्पीड, एक्यूरेसी बहुत तरीके से काम दे। अच्छा, पहले वाले टाइम पे क्या होता था, जब ग्लोबलाइजेशन का दौर नहीं था, इंटरनेट इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं था कि हम एक दूसरे से इतनी जल्दी कनेक्टेड थे, तो उस समय क्या होता था, एक शहर के लोग एक शहर से ही उनका कंपटीशन होता था। मान लो एक शहर का जो वीडियो एडिटर है उसका कंपटीशन अपने ही शहर के वीडियो एडिटर से होता था जब उसको वहाँ पर काम करके देना है। लेकिन अब आज के समय में ये है ग्लोबलाइजेशन के दौर में कि दिल्ली में अगर कोई कंपनी है उसको वीडियो एडिटर चाहिए और दिल्ली में कोई वीडियो एडिटर ऐसा नहीं है जो उसके काम को अच्छे तरीके से कर पा रहा हो, तो उसके पास ऑप्शन ये है कि वो चेन्नई से, मुंबई से, बेंगलोर से या फिर इवन फॉरेन कंट्रीज से भी किसी वीडियो एडिटर को हायर कर सकता है ऑनलाइन और वहाँ से अपना प्रोजेक्ट उसको दे के और अपने प्रोजेक्ट की वीडियो एडिटिंग उससे करवा सकता है। और ऑनलाइन के दौर में ये चीज़ें बहुत आसान हो गई हैं। तो अब आप सोचो कि कॉम्पिटिशन कितना ज़्यादा बढ़ गया है। अब ऐसे में अगर हमको सिर्फ अब हमको सिर्फ अपनी ही सिटी से कंपटीशन नहीं करना है, हमको पूरे ग्लोबलाइज्ड कंपटीशन हमारे पास है। तो ऐसे में ज़रूरी है कि हम सर्वाइव कर पाएँ, उसके लिए हमें अपनी skills को बहुत ज़्यादा उसमें मास्टरी करनी होगी। अब इन सब के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है ना, वो है Deep Work. ठीक है, काम दो तरह के होते हैं। कोई भी काम जब हम करते हैं, ऑथर कहते हैं कि हम दो तरीके से किसी भी काम को करते हैं, एक होता है Deep Work और दूसरा है शैलो वर्क। Deep Work वो काम है जब हम किसी काम को बिल्कुल एकाग्र होकर एक चिंता से उसमें बिल्कुल लगे हुए, बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के, ना कोई फ़ोन, ना कोई वीडियो, ना कोई सोशल मीडिया, बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के जब हम किसी काम को करते हैं और पूरी गहनता के, एकाग्रता के साथ कोई काम करते हैं, तो वो होता है Deep Work. ऐसे काम से न सिर्फ हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है बल्कि हम धीरे-धीरे उसमें एक्सपर्टीज हासिल करते जाते हैं और उससे जो परिणाम निकलते हैं वो बहुत ही कमाल के होते हैं। वहीं दूसरी तरफ होता है शैलो वर्क। शैलो वर्क वो काम है जिसको हम पूरी डिस्ट्रैक्शन के साथ में करते हैं। जैसे अगर हम ऑफिस में काम कर रहे हैं, साथ ही हम एक डेटा शीट पे काम कर रहे हैं, साथ ही हम फ़ोन का रिप्लाई भी कर रहे हैं, ईमेल का रिप्लाई कर रहे हैं, अपने Facebook, Twitter, social media, Instagram पे हम लगे हुए हैं, उस पर भी हम काम कर रहे हैं। तो धीरे धीरे करके हम क्या कर रहे हैं, यानी कि मल्टीटास्किंग जिसको आप कहते हैं, बहुत कुछ हम कर रहे हैं। अच्छा, बहुत से लोग यहाँ पे ये कहेंगे कि मल्टीटास्किंग एक बहुत अच्छी चीज़ है कि मल्टीटास्किंग अगर हम करते हैं तो वो हमारे करियर के लिए अच्छा है। लेकिन मल्टी रिसर्च में ये बात साबित हुई है कि मल्टीटास्किंग करने से आप किसी भी काम को उतने बेहतर तरीके से नहीं कर पाओगे जितना कि आप Deep Work रह कर, रह के कर पाओगे। आप कर दोगे उस काम को, लेकिन शैलो वर्क से जो काम निकलता है ना, उस काम को रिप्लेस करना आसान है, उस काम को कोई भी इंसान रिप्लेस कर सकता है। अभी कोविड के टाइम पे हमने देखा है लोगों की कितनी जॉब्स गई हैं, और ऐसे समय में भी उन लोगों की जॉब्स बची हुई रही जो ऐसे लोग थे कि जो उनका काम कोई और उतने आसान तरीके से नहीं कर पाता था, उसको बहुत मुश्किल होती थी उस काम को करने में। तो आपको अपनी जो skills हैं आपकी, आपको इस लेवल तक लेके जाना है और उसके लिए ज़रूरत है Deep Work की। अब मल्टीटास्किंग है या शैलो वर्क, शैलो वर्क क्यों इतना ज़्यादा नुकसानदायक है? इसका एक सबसे बड़ा कारण है अटेंशन रेसिड्यू। अब अटेंशन रेसिड्यू क्या है? देखिए, जब हम किसी काम को कर रहे हैं, मान लो हम एक एक्सेल की डेटा शीट पे काम कर रहे हैं, इतने में हमारा मोबाइल फ़ोन बजता है, हम मोबाइल फ़ोन पे बात करने लगते हैं, वो डेटा के काम को हम छोड़ देते हैं। अब 10 मिनट तक हमने फ़ोन पे बात की और 10 मिनट के बाद हम वापस जब उस काम में आते हैं तो हमारी जो अटेंशन है वो 20 से लेकर 30% जो अटेंशन है वो उसी काम में रह जाती है और 70 टू 80% अटेंशन ही हमारी वापस उस काम में आती है। अब ऐसे में जब हम देखते हैं कि जो 70% अटेंशन है उसको 100% लाने के लिए फिर हमको पूरी फोकस करना होगा, बहुत टाइम उसमें लग जाएगा। और जब तक हम ऐसा करेंगे, जब तक हम फिर किसी न किसी चीज़ से डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे और हमारा फोकस फिर चला जाएगा। तो ये अटेंशन रेसिड्यू जो है ना, इसके कारण हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। इसलिए शैलो वर्क इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। और अगर आपको सर्वाइव करना है मार्केट में, अगर आपको बदलती सिचुएशंस के हिसाब से ढलना है, अपने आप को बेटर बनाना है, तो दूसरों से आपको कुछ ना कुछ बेहतर करना पड़ेगा। आपको Deep Work करना पड़ेगा, बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के सीखना पड़ेगा और आपको ऐसा कुछ करना पड़ेगा जो दूसरे उस काम को ना कर पाएँ उतनी जल्दी, उनको बहुत उसमें मुश्किल हो। और आपका जो काम है वो आपके लिए न सिर्फ कोई वैल्यू ऐड करे आपकी लाइफ में, बल्कि आपको एक सक्सेसफुल इंसान की तरफ भी आपको ले जाए और दूसरे उसको जल्दी से कॉपी ना कर पाएँ। अब यहाँ सवाल उठता है Deep Work कैसे करें। ऑथर इस बुक में बताते हैं चार प्रकार के Deep Work के बारे में, जिसमें सबसे पहला है monastic approach. Monastic deep work वो है जैसे कि आ, हम कहते हैं कि एक मोंक स्टाइल में, यानी कि एक साधु की तरह बिल्कुल अलग होके किसी जंगल में या फॉरेस्ट या मतलब कोई वैसे कोई लेक साइड किसी का होम हो, मतलब बिल्कुल ऐसे बिल्कुल अलग होके और पूरी तरह से बस अपने काम में डूबना है और बस उस काम को करना है, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं है वहाँ पे, ना कोई फ़ोन है ना कोई इंटरनेट है, कुछ नहीं है, बस उनको अपने काम को ऐसे आ, काम तब करता है इंसान जबकि वहाँ पर कोई कोई गोल उनका ऐसा हो जिस गोल को उनको पूरा करना हो, और वो एक बिल्कुल एकदम दुनिया से अलग हो जाते हैं और उस काम को करने में, अपने गोल को पूरा करने में जो है लग जाते हैं। तो ये होती है मोनास्टिक अप्रोच। जैसे बिल गेट्स के बारे में कहा जाता है कि वो क्या करते थे ना, वो हफ्ते में 2-3 बार थिंक वीक का अपना वो करते थे कि जिसमें वो जाते थे और बिल्कुल एकांत होके अपने फॉरेस्ट में, जंगल में, जो मतलब फॉरेस्ट में कह लो या लेक साइड बीच में जो भी उनका वहाँ पे घर होगा, वहाँ पर वो जाते थे और एक बिल्कुल एकांत होके पूरी तरह से समाज से कट के और अपने काम में, अपनी प्रोग्रामिंग वगैरह में लग जाते थे। और उसकी वजह से ही जो है वो माइक्रोसॉफ्ट, उसी प्रोग्रामिंग की वजह से ही माइक्रोसॉफ्ट की जो बेस है वो तैयार हुआ और माइक्रोसॉफ्ट इतनी बड़ी कंपनी जो है बन पाई। तो वो सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि उन्होंने Deep Work किया था।
तो इस तरीके से एकांत होके भी आप कर सकते हो। तो अब हो सकता है हर किसी के लिए ऐसा पॉसिबल ना हो कि समाज से बिल्कुल कट के एक तरफा बिल्कुल एकदम मॉन्क स्टाइल में चले जाओ। तो दूसरी अप्रोच जो ऑथर है वो कहते हैं बाई मॉडल अप्रोच है। अब बाई मॉडल अप्रोच में क्या है, इसमें कि मॉन्क स्टाइल भी है और दूसरी ये है कि हम समाज के बीच में भी रहें और अपने सारे नॉर्मल काम भी करें और एक मॉन्क की तरह भी हम बीच बीच में थोड़ा अलग चले जाएँ और अपने काम को कर लें। जैसे कि जेके रोलिंग के बारे में ऑथर कहते हैं कि जब वो अपनी हैरी पॉटर सीरीज़ का जब नॉवल लिख रही थी तो उन्होंने क्या किया कि वो हफ्ते में क्या करती थी, एक दिन संडे को जैसे एक होटल में जाके वहाँ पर उन्होंने अपना काम करना शुरू किया, घर की डिस्ट्रैक्शन से दूर, क्योंकि यहाँ पे बच्चे होते थे, शोर शराबा बहुत सारी चीज़ें, तो वो वहाँ से दूर गई, वहाँ पे उन्होंने काम किया और वो काम उन्होंने इस तरीके से अपनी बुक पूरी की कि वो हफ्ते में एक दिन जाती थी होटल में और वहाँ पर अपना वो आ, पूरा जो बुक्स है वो लिखी थी उन्होंने, वहीं पर अपनी बुक लिखी और इस तरीके से आ, उन्होंने अपना काम को पूरा किया। नेक्स्ट जो यहाँ पे अप्रोच ऑथर बताते हैं वो है rhythmic approach. Rhythmic deep work क्या है बेसिकली कि जैसे आपको ना एक टाइम डिसाइड करना है कि जैसे सपोज करो आप मॉर्निंग में दो घंटे आप डिसाइड कर लो कि मॉर्निंग में दो घंटे मुझे Deep Work करना है, उस दौरान पूरा बिल्कुल बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के आप एकाग्र होकर आपको काम करना है और बाकी सारी चीज़ें छोड़ के, और डेली आप एक अपना रूटीन सेट कर लो जो भी आपके लिए बेटर टाइम हो, तो वो हो गया आपका रिदमिक, यानी कि जो आपका जो है लगातार जब आप फ्लो में आते हो, ठीक है, आप कंटिन्यू किसी काम को करते हो तो आपका एक हैबिट बन जाती है फिर वो। नेक्स्ट यहाँ पे अप्रोच जो ऑथर बताते हैं वो है जर्नलिस्टिक अप्रोच। जर्नलिस्टिक अप्रोच क्या है, जैसे एक जर्नलिस्ट होता है कि उनको जैसे ही कोई खबर मिलती है, कुछ मिलता है, तो वो वहीं पर ही अपना माइक और कैमरा लेके तुरंत और शूट करने लग जाते हैं और अपना जो रिपोर्टिंग है उनकी वो शुरू हो जाती है। इसी तरीके से आ, हमारी हम भी क्या कर सकते हैं कि जैसे जैसे ही हमको टाइम मिला, मान लो दिन में हम एक घंटे के लिए फ्री हुए, दो घंटे के लिए फ्री हुए, तो वहाँ पर हम अपना काम शुरू कर सकते हैं और वहीं पर हम अपना Deep Work कर सकते हैं। दो घंटे के लिए हम फ्री हो गए, दो घंटे का ब्रेक हमको मिल गया, तो उस दो घंटे में अपना Deep Work हम कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये चार स्टाइल्स हैं, जिसमें मोनास्टिक है, बाई मॉडल है, रिदमिक है और आपका जर्नलिस्टिक है। इन चारों में से कोई भी स्टाइल आप अपना सकते हो और उसके द्वारा आप Deep Work को कर सकते हो। अब सबसे पहले यह है कि अब बात आती है Deep Work क्यों है। देखो Deep Work ना किसी ना किसी कोई आपका एक ऐसा गोल होना चाहिए जिसके लिए आप Deep Work करोगे, अदरवाइज क्या है आप बोर हो जाओगे बेसिकली। क्योंकि जब आप बोर हो जाओगे तो आपका दिमाग हमेशा आसान चीज़ों की तरफ जाने लगता है जब आप बोर होते हो, क्योंकि आपका दिमाग ढूंढेगा फिर कहीं सोशल मीडिया, कहीं यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, वो उधर जाने लगेगा फिर। तो आपका एक गोल होना चाहिए बेसिकली, क्योंकि जब आपका कोई गोल होगा ना तो फिर आप Deep Work ज़्यादा अच्छे तरीके से आप कर पाओगे। क्यों? जैसे सपोज करो आपका कोई सब्जेक्ट है, उसमें आप वीक हो, इंग्लिश में आप मान लिया वीक हो, तो आप उस दो घंटे डेली जो आप अपना रिदमिक स्टाइल में अगर मान लिया करते हो, दो घंटे आपने डेली डिसाइड कर लिया कि मुझको ये दो घंटे जो है अपना Deep Work करना है, इस पर पूरा फोकस करना है, बिना किसी पूर्ण अपने घर में सबको बोल दो कि मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, मोबाइल फ़ोन अपना ऑफ कर दो और बाकी सारी चीज़ें छोड़ दो, घर के किसी कोई कमरा ऐसा पकड़ लो, कोई कोना ऐसा पकड़ लो जहाँ पर बस आप हों और आपका काम हो बस खाली। तो ऐसे में जब आप कुछ उस काम पे फोकस करोगे तो आपका वो काम धीरे धीरे करके बेटर होता जाएगा और ये आपकी एक हैबिट बन जाएगी।
मान लो आप कोई बुक लिखना चाहते हो तो वो आप उसमें आप कर सकते हो। मान लो कोई चीज़ ऐसी है, कोई प्रोजेक्ट है ऐसा आपका जिसमें आपको एकांत की ज़रूरत है और वो बहुत ज़्यादा Deep Work की उसमें ज़रूरत है, तो जब आप इन तरीक़ों से काम करोगे ना, जब आपके पास एक गोल होगा बेसिकली, तो आप ज़्यादा बेटर तरीके से Deep Work कर पाओगे। और आप जब Deep Work करोगे ना, जो चीज़ आप करोगे वो दूसरे इंसान के लिए करना इम्पॉसिबल सा होता है, क्योंकि Deep Work में आपके थॉट्स, आपके जो आइडियाज़ हैं, आपके मतलब जो, जो सोचने की शक्ति है आपकी, वो आपकी एक्सट्रीम लेवल तक चली जाती है, क्योंकि आप उस समय पूरी तरह से उसमें एकाग्र होते हो, डिस्ट्रैक्ट नहीं होते हो। और अदरवाइज़ अगर आप नॉर्मल रूटीन की लाइफ आज की डेट में देखोगे तो नॉर्मल लाइफ में हम इतना ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं ना, हम एक सेकंड में पढ़ने के लिए बैठते हैं, इतने में हमारे फ़ोन की बेल बज जाती है और हम अपने फ़ोन में देखने लग जाते हैं। एक हमने देखा यार इंस्टाग्राम की कोई स्टोरी, स्टोरी है, हमने एक को देखने लग जाते हैं, हमारा आधा घंटा कब बीत जाता है हमें पता नहीं चलता, फिर हम वापस अपने काम में आते हैं। इससे बहुत ज़्यादा नुकसान है, हमारा टाइम का भी वेस्ट होता है और हमारा काम वो इफ़ेक्टिव ही नहीं होता है, उतना प्रोडक्टिव ही काम नहीं होता है कि उसकी इतनी वैल्यू हो कि वो दूसरों के काम पर भारी हो। तो अगर आने वाले टाइम में आपको सर्वाइव करना है और आपको आ, अपने करियर को आगे गति देनी है, अपना विकास करना है, दूसरों से अगर आगे आपको रहना है, तो आपको Deep Work पर फोकस करना पड़ेगा। Deep Work धीरे धीरे करके रेयर होता जा रहा है क्योंकि हम लोगों की लाइफ डिस्ट्रैक्शन से भर गई है। तो इस बुक में ऑथर ने कमाल की चीज़ें बताई हैं। और Deep Work के बाद सबसे आखिरी में आपको क्या करना है, जब आपने Deep Work कर लिया ना, जैसे दो घंटे तीन घंटे आप डेली आप करते हो, तीन घंटे चार घंटे आप अपना काम करते हो, उसके बाद आपको फिर शट डाउन करना है, यानी कि फिर माइंड अपना रिलैक्स की स्थिति में रखना है। फिर ये नहीं है कि ज़बरदस्ती आप नौ घंटे खींचे जा रहे हो किसी काम को, ज़बरदस्ती नहीं, आपने डिसाइड किया तीन घंटे तो तीन घंटे, उसके बाद फिर आप रिलैक्स अपना आपको करना है, नॉर्मल आप जो आपकी स्टाइल है वो आपको चलानी है, लेकिन वो तीन घंटे बस सिर्फ काम है। अगर इस तरीके से अगर आप लाइफ में आगे चलोगे ना, तो आप जो काम इस तरीके से करोगे, आप कुछ भी काम करते हो, आप एक टीचर हो, आप एक रिसर्च करते हो आप, या आप एक वीडियो एडिटर हो, आप एक ग्राफिक डिज़ाइनर हो, आप कोई भी हो, आप अपने फील्ड में आप मास्टरी हासिल कर लोगे Deep Work के द्वारा। तो Deep Work को आपको अपनी लाइफ स्टाइल का पार्ट ज़रूर बनाना चाहिए। और अगर आप Deep Work के बारे में और ज़्यादा बहुत कुछ जानना चाहते हो तो आपको ये बुक ज़रूर पढ़नी चाहिए। ये बहुत ही कमाल की बुक है। यकीन मानो मेरी पूरी सोच इस बुक ने बदल दी थी और मैं आपसे ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा कि आप भी इस बुक को ज़रूर पढ़ो और अपनी लाइफ में Deep Work को फॉलो करो। सिर्फ सैलो वर्क पूरी दुनिया कर रही है, सैलो वर्क की तरफ आपको नहीं जाना है। अगर आप दुनिया से कुछ हटके करना चाहते हो, दुनिया से कुछ अलग, लोगों से कुछ अलग आप अपनी प्रोडक्टिविटी देना चाहते हो, तो आपको भी कुछ अलग करना होगा। जो सब कर रहे हैं उससे कुछ अलग करना होगा। अदरवाइज़ वो हमने कहावत सुनी है कि अगर आप वही करते हैं जो सब करते हैं तो फिर आपको भी वही मिलेगा जो सबको मिलेगा। तो आपको Deep Work अपनी अपनी लाइफ में ज़रूर फॉलो करना चाहिए। दोस्तों ये सारी बातें मैंने सीखी हैं cal newport की बुक Deep Work से। ये एक कमाल की बुक है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप भी इस बुक को ज़रूर पढ़िए। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और बुक के आ, कुछ बेहतरीन नॉलेज के साथ में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, बढ़ते रहिए।